आपके कारोबार के लिए फंड और लोन जुटाने तक बिग ब्लेस हर कारोबारी की खुशियों की चाबी खुशियों की अपनी दुकान तेल मीलो की मांग सुदरने से सरसो की कीमत में तेजी दर्च की गई है जैपुर में कंडीशन की सरसो के दाम 150 रुपए तेज होकर 7700 रुपए प्रतिकुंटल हो गए है उदर सलोनी आगरा में भी खरीद भाव में 150 रुपए की बड़ोती दर्च ही गई है जबकि बीपी ओयल मील आगरा ने भाव को पूर्यस्तर पर बनाए रखा है वेपारियों के अनुसार उत्पादक राज्य में मौसम साफ है तथा आगे भी मौसम ने साथ दिया तो फरवरी के अंत तक नई फसल की आवग शुरू हो जाएगी मार्च में नई सरसो की आवग बहुर बढ़ेगी जानकारों के अनुसार हाजिर बजार में सरसो का बकाया स्टॉक कम है तथा पिछले दिनों की गिरावट के बाद प्लांट वालों की खरीद निकल आई है स्टॉकिस्ट ने भी नीचे दाम पर बिक्वाली नहीं कर रहे है ऐसे में माना जा रहा है कि मौझूदा कीमतों में हलका सुदार और भी बन सकता है लेकिन बड़ी तेजी के असार अब कम है जानकारों के अनुसार बुआई में कोई बड़ोतरी के साथ ही आगे मौसम फसल के अनुकूल रहा तो सरसो का उत्पादन 110 से 120 लाग टन होने का अनुमान है हाला कि पिछले दिनों सरसो के उत्पादगराज में बे मौसम बारिश ओला वरिस्टी आदी से आशिंकेत नुकसान के भी समाचार है सरसो की बुआई चालू रभी में बढ़कर 91.44-91 लाग हेक्टेर की हो चुकी है जबकि पिछले साल के समान अवदी में इसकी बुआई 73 लाग हेक्टेर में हुई थी प्रमुक उत्पादन राज राजस्थान में सरसो की बुआई चालू रभी में 33.87 लाग हेक्टेर में हुई है जो कि पिछले साल के 24.78 लाग हेक्टेर के से जादा है मध्यप्रदेश में सरसो की बुवाई बढ़कर 11.7.2 लाग हेक्टेअर में हुई है जबके पिछले साल 7.8.1 लाग हेक्टेअर में ये हुई थी मयूतर प्रदेश में सरसों की बुआई बढ़कर 9.187 लाग हेक्टेर में हुई है इसके अलावा राज़ में 4.29 लाग हेक्टेर में तोरी की बुआई हुई है देशबर की मंडी में शनिवार को सरसों की आवक 7 लाग बोरियों की करीब हुई है कुल आवकों में राजिस्तान में 50,000 बोरी, मध्यप्रदेश में 20,000 बोरी, मयूतर प्रदेश में 20,000 बोरी, पंजाब और हर्याना में 5,000 बोरी, गुजरात में 5,000 बोरी तथा अनिराज्य में 25,000 बोरियों की आवक हुई है ब्यूरो रिपोर्ट मारके टाइम्स टीवी टाक्स जुड़ी परिशानियों से आपके कारोबार का पूरा विवरन तयार करने तक बिग ब्लेस हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान